नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। नवरात्रि में नौ दुर्गा माँ की नौ रूपों की आराधना होती है और इस नौ दुर्गा में भूल कर भी कुछ ऐसे काम हैं जिनको नहीं करना चाहिए। वैसे तो करीब बारह तेरह काम ऐसे होते हैं जो नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं विस्तार से वो कौन से काम हैं जो करने से माता रानी रुष्ट हो सकती हैं। अगर आप व्रत रखते हैं, पुरुष हैं तो दाढ़ी मूछ मत बनवाइए इन नौ दिनों में, और महिलाएं बाल नहीं कटवाएंगी। आप आईब्रोज, बाल जो भी हैं नवरात्र के पहले ही क्लियर कर लें। इस समय नाखूनों को भी नहीं काटना चाहिए। आप पहले से ही नाखून काट लीजिए, अभी भी आपके पास वक्त है। अगर आप नवरात्र में अखंड ज्योति जला रहे हैं तो भूल कर भी इन नौ दिनों में घर में ताला बंद करके मत जाइए, क्योंकि माता रानी आपके घर में रहती हैं। और इस समय आप भूल कर भी जो होता है चमड़े का सामान यूज ना करें। खाने में लहसुन, प्याज, नॉन वेज बिल्कुल भी ना खाएं। और अगर आप व्रत रख रहे हैं तब आप नींबू मत काटिएगा, ऐसा मान्यता है। अगर आप व्रत रखते हैं तो खासकर नींबू ना काटें। व्रत में अनाज तो बिल्कुल भी मत खाइएगा और नमक भी नहीं। वैसे बहुत सारे लोग सेंधा नमक खाते हैं तो आप खा सकते हैं। नवरात्रि के समय दिन में नहीं सोना चाहिए, ये पूरी तरह से निषेध है। और जब भी आप फलाहार करें या फिर सात्विक आहार ग्रहण करें, एक ही जगह पर बैठकर भोजन कीजिएगा। इस समय माँ के मंत्र का, सप्तशती का पाठ करते हुए आप बीच-बीच में बातें मत कीजिए, ना ही बीच-बीच में उठिए। ऐसा करने से नकारात्मक शक्तियाँ परेशान करती है। कई बार क्या होता है, लोग भूख मिटाने के लिए तंबाकू चिबाते हैं, सुपारी चिबा रहे हैं। ये चीज़ें छोड़ दें, भूल कर भी ये गलती मत कीजिए नवरात्र में व्रत के दौरान। और इन व्यसनों से आपका व्रत खंडित हो सकता है। और स्त्री पुरुष जरा संभल के। तो कुछ खास नियम हमने बहुत सिंपल तरीके से आपको बताया। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें,
अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।